ओम शांति। आधा कल्प झूठ खंड में हम आत्माएं एक दूसरे के साथ झूठ बोलते आए, झूठा व्यवहार करते आए। संगम युग पर हमें सच्चा बाप मिलता है जो हमें सत्य ज्ञान देकर, सच्ची कमाई कराकर 21 जन्मों के लिए हमें सदा सुख शांति का वर्षा प्राप्त कराता। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 20 मार्च 2023 के महावाक्यों को। बाबा की हम बच्चों प्रति सावधानियां। झूठे पदमपति नहीं बनेंगे। बच्चों को बाप से बहुत सच्चा बनना है। बाप के साथ झूठ बोलना बहुत खराब है। सच्चा हो रहने से कदम कदम पर पदमपति होते रहते हैं। सदैव सच्चा होकर न रहने से सचखंड में इतना पद नहीं पाएंगे। बाबा ने कुछ बातों का स्पष्टीकरण दिया, ऐसा क्यों होता है। इंसाफ की डगर पर ये गीत हम बच्चों के लिए है क्योंकि हम सच्चाई पर सच्चे बाबा के डायरेक्शन पर चलते हैं। बाप व साजन के साथ सच्चा रहना है क्योंकि उनकी सच्ची मत मिलती है। मनुष्यों को बेसमझ कहा जाता है क्योंकि उनमें समझ नहीं है। स्वर्ग में शांति होती है ऐसा कहा जाता है क्योंकि वहाँ लड़ाई झगड़ा नहीं होता है। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते? स्वर्ग कहाँ होता है? हमारा रचता कौन है? अब चौरासी जन्म पूरे हुए। निर्वाण धाम कहाँ होता है? निर्वाण धाम में क्या होता है? निर्वाण धाम में जाकर आना कब होता है? वास्तव में किस बात की चाहना होनी चाहिए? शांति धाम आत्माओं का निवास स्थान होता है। किसको क्या कहा जाता है? रूहानी नशे को स्वमान, सुखधाम को जीवन मुक्ति, सतयुग नई दुनिया को सुखधाम, सुखधाम में रहने वालों को देवी देवता, अपनी शुभ भावना से हर आत्मा को दुआ देने और क्षमा करने वाले को कल्याणकारी, रूहानियत में रहकर स्वमान की सीट पर बैठने वाले को सदा सुखी सर्वप्राप्ति स्वरूप। Aaj ki Murli के अनुसार कंट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। हमारा है राजयोग, सन्यासियों का है हठ योग। कलयुग है दुखधाम, नई दुनिया है सुखधाम। सुखधाम है शिवालय, दुखधाम है वैश्यालय। कलयुग में अनेक धर्म हैं, सतयुग में है एक धर्म। मनुष्यों को झूठी मत मिलती, हमें सच्ची मत मिलती। कलयुग है कांटों का जंगल, सतयुग है फूलों का बगीचा। हमारा पंथ है प्रवृत्ति मार्ग का, सन्यासियों का है निवृत्ति मार्ग। शांति मिलती है मुक्तिधाम में, सुख मिलता है जीवन मुक्ति धाम में। सतयुग में है यथा राजा रानी तथा प्रजा सतो प्रधान, कलयुग में है यथा राजा रानी तथा प्रजा तमो प्रधान।
हम कौन हैं? महान, विशेष, गुणवान, पदमपति, सदा सुखी, कल्याणकारी, सर्वप्राप्ति स्वरूप, मास्टर सर्वशक्तिमान। हमें किन बातों की धारणा करनी है? मुक्ति के लिए बाप को याद कर विकर्म विनाश करने हैं। रहम दिल बनकर भटकने वालों को घर का रास्ता बताना है। मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्षा हर एक को बाप से दिलाना है। जीवन मुक्ति के लिए स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, पढ़ाई पढ़नी है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम आत्माओं का लक्ष्य है मुक्ति, जीवन मुक्ति की प्राप्ति। मुक्ति धाम में जाने के लिए बाबा को याद कर हमें अपने पुराने विकर्मों का विनाश करना है और जीवन मुक्ति धाम में सुख की प्राप्ति के लिए हमें बेहद की पढ़ाई पढ़नी है। ओम शांति।